इमली की meethichatni बनाने के लिए हमें गुड़ लेना है। एक बाउल मैंने यहाँ गुड़ लिया है। आप एक बाउल गुड़ लें या आप जितनी आपको बनाना है उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप घटा बढ़ा सकते हैं। और मैंने इसमें टू बाउल्स वाटर ऐड करा है। वाटर मैंने ऐड करा है, उसके बाद मैंने फ्लेम जो है वो काफ़ी लो रखी है, क्योंकि अभी हमारा जो गुड़ है इसे मैं थोड़ा सा ट्विस्ट कर दे रही हूँ स्पून की हेल्प से, क्योंकि अभी ये बिल्कुल जमा हुआ है। मानसून सीज़न चल रहा है, इसलिए गुड़ जो है वो मैंने मंगाया था तो वो थोड़ा सा लिक्विड टाइप में था, लेकिन बाद में जब मैंने उसे रखा तो वो लिक्विड थोड़ा सा हार्ड हो गया था। तो यहाँ मैं उसे ट्विस्ट करके और उसे मिक्स कर दे रही हूँ वाटर में और थोड़ी देर के लिए उसे मैं गर्म होने दे रही हूँ। ये है हमारे पास टैमरिंड यानी कि एक बाउल इमली। ये इमली जो है वो मैंने इसमें से सीड जो हैं वो रिमूव कर दिए हैं, यानी कि बीज मैंने इसमें से बिल्कुल हटा दिए हैं। ये इमली जो होती है वो हमारे लिए गट हेल्थ बहुत ही अच्छी कर देती है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है तो इमली को आप अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। साथ ही जो जैगरी होती है यानी कि जो गुड़ होता है वो आयरन का बहुत ही बड़ा स्रोत होता है। आपको आयरन की अगर डेफिशिएंसी है तो आप गुड़ का इस्तेमाल करना शुरू कर दें। कुछ ही समय में आप बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पर है डेट्स। डेट्स भी मैंने सीडलेस यूज़ किए हैं और डेट्स की जितनी तारीफ़ की जाए वो बहुत बिल्कुल कम है, उसमें जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम ही होती है, क्योंकि डेट्स एक बहुत ही अच्छा नेचुरल स्वीटनर है, जैसे आप चीनी की जगह पे यूज़ कर सकते हैं। चीनी बनाने में जितनी सारी प्रॉब्लम्स, जितनी सारी प्रोसेसिंग होती है वो उसकी वजह से उसके अंदर कोई भी अच्छा गुण नहीं बचता है। इसलिए हम डेट्स और गुड़ को ही यूज़ करें हमें हमारी डेली लाइफ में, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा रहेगा हेल्थ के लिए। ये थोड़ा सा मैंने इसमें आमचूर पाउडर मिक्स करा है और उसी में मैंने मिक्स कर दिया था एक टीस्पून गरम मसाला, क्योंकि मैं इसमें थोड़ा सा बढ़ाना चाह रही थी, थोड़ा इसका मैं तीखी वाली बनाना चाह रही हूँ, तो इसलिए मैंने पूरा एक टीस्पून भरकर गरम मसाला डाला है और हाफ टी स्पून मैंने इसमें रेड चिली पाउडर मिक्स करा था और दो टीस्पून मैंने अमचूर पाउडर मिक्स करा था और इन सबको मैंने एक साथ मिलाकर इसमें ऐड कर दिया है और फ्लेम को अब मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया है। I think आप देख पा रहे होंगे इंडक्शन पर 600 की फ्लेम चल रही है। अब इसे हम पकने देते हैं। इसमें जितनी भी चीज़ें डल रही हैं सब हमारी गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छी हैं। एक भी चीज़ ऐसी नहीं है जो आपको नुकसान करेगी, यानी कि जब आप इसे बनाएंगे तो उसके बाद आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं और चीनी का यूज़ इसमें आप ना करें। अब देखिए ये करीब 10 मिनट तक मैंने इसे पकाया है और ये रेडी हो चुकी है। इसमें उफान आ चुका है, आप देख रहे होंगे बबल्स उठ रहे हैं। अब ये रेडी हो चुकी है।
अब इसे थोड़ा सा कुछ देर के लिए ठंडा होने देते हैं। अब इसमें मैंने डाला है एक टीस्पून काला नमक और कुछ काजू मैंने इसमें ऐड करे हैं टेस्ट को बढ़ाने के लिए। आप इसे समोसे के साथ और अगर आप आलू की टिक्की बना रहे हैं उसके साथ, पकौड़ों के साथ, किसी के भी साथ आप इसे खा सकते हैं और इसे आप स्टोर भी कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसको, ये आपको कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आपकी हेल्थ के लिए नुकसानदेह हो। अब मैंने इसे कांच के जार में ट्रांसफ़र कर दिया है, या आप भी ऐसा ही करें, प्लास्टिक में इसे ना रखें, कांच के ही जार में इसे रखें और उसके बाद इसे फ्रिज में स्टोर कर दें और जब भी आपको ज़रूरत हो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मैक्सिमम आप इसे वन मंथ तक यूज़ करें। और यहाँ पर मैंने नो मैदा समोसे बनाए हैं, यानी कि इन समोसों में कोई भी मैदा मैंने यूज़ नहीं करी है। अगर आप इसकी रेसिपी चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट में आप बता सकते हैं, मैं इसकी रेसिपी आपसे जल्दी ही शेयर करूँगी। तो समोसे मैंने आज रेडी करे थे क्योंकि आज बहुत बारिश हुई थी और उसे मैंने meethichatni के साथ सर्व किया था। I hope video आपको अच्छी लगी होगी।